जय श्री महाकाल, जय श्री महाकाल। दोस्तों, आप सभी का आपके चैनल में बहुत बहुत स्वागत है और बाबा महाकाल आपको हमेशा खुश रखे, बस मेरी यही दुआ है बाबा से। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपका जो अच्छा वक्त है वो जाने वाला है, पहली बात। दूसरी बात है कि जिन लोगों का अभी तक जीवन में अच्छा वक्त नहीं आया है उन लोगों के लिए वीडियो, और तीसरा जिन लोगों के जीवन में अच्छा वक्त बीत चुका है और फिर वो लाना चाहते हैं, ये उन लोगों के लिए, और चौथे जिनका भी अच्छा वक्त चल रहा है तो वो अच्छा वक्त चलता रहे। इन चार तरह की कैटेगरी में हम बात करेंगे और इसमें से एक न एक कैटेगरी आप जीवन में अभी आपके साथ बीत रही होगी, या तो आपका अच्छा वक्त अभी आया नहीं होगा या आपका अभी अच्छा वक्त नहीं चल रहा होगा। तो इस वीडियो को आप अंत तक देखें, ये वीडियो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है और जो जो बातें मैं आपको बताऊंगा ये अभी तक शायद आपको किसी ने नहीं बताई होगी, बिल्कुल यूनिक वीडियो है। उससे पहले एक निवेदन है दोस्तों कि आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं और बहुत दिनों से सब कम सब्सक्राइब कर रहे हैं, सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में मेरे भोलेनाथ का नाम जरूर लिखें। कुछ हो या ना हो, कमेंट्स में आप भोलेनाथ का नाम ज़रूर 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 लिखें। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें ताकि मुझे अच्छा लगे। और अगर मुझसे बात आप करना चाहते हैं तो नंबर चल रहा है स्क्रीन पर, व्हाट्सएप पर आप अपॉइंटमेंट लेकर बात कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब हम बात करते हैं कि आपका अच्छा वक्त जाने वाला है। जो हमारे मन में एक टेंडेंसी होती है और जो मुझे हमेशा ये प्रश्न पूछा जाता है कि हमारा अच्छा वक्त कब आएगा, तो मैं उन सभी के लिए इस अच्छा वक्त कब आएगा उसका जवाब आप सुन लीजिएगा कि अच्छा वक्त जो होता है वो हमारा केवल और केवल वर्तमान होता है, जो अभी चल रहा है। अब इस वीडियो को यहाँ से पूरा पिकअप करना, तो चीज़ें अब अगर आप थोड़ी सी डिस्टर्बिंग हो गई तो फिर समझ नहीं पाएंगे। सबसे पहली बात मैं कह देना चाहता हूँ कि कर्म कर, फल की चिंता मत कर। आपको कर्म करना है, फल की चिंता मत करें। और दूसरी बात कि दुनिया की परवाह करना बिल्कुल आप छोड़ दें। अब रही बात, मैं दो बात इसलिए एक साथ कह रहा हूँ कि हमें हमारे दिमाग में दुनिया की और हम कर्म की तरफ और इन सब चीज़ों पर कम ध्यान देकर हम केवल और केवल इस विचार में डूबे रहते हैं, या तो हमारा अच्छा वक्त कब आएगा, या हमारा अच्छा वक्त चल रहा है तो उसे हम कैसे कंटिन्यू रख सकते हैं, या जो हमारा अच्छा वक्त चले गया उसे हम वापस कैसे ला सकते हैं। तो इन तीनों चीज़ों में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपका कर्म करना और फल की चिंता को न करना है। क्योंकि जब भी हम किसी चीज़ को लेकर बैठेंगे, दिमाग में किसी चीज़ को लेकर एक पहले से ही रोड में बना लेंगे कि ऐसा हो जाए ऐसा हो जाए, वो ज़्यादातर नहीं होता है। मन का हो तो अच्छा, नहीं हो तो बहुत अच्छा, ये बात आपने सुनी होगी। उसके पीछे का साइंस ही यही कहता है कि चीज़ें जो हम सोचते हैं वो कभी होती नहीं है और आपका अच्छा वक्त कभी आएगा नहीं, और जो वर्तमान अभी चल रहा है ना वो आया नहीं है, वो आपके कर्मों का फल है। आपने जो भूतकाल में जो कर्म किए थे सकारात्मक, उसका परिणाम आप भुगत रहे हैं।
तो इसलिए इस बात को अपने दिमाग से निकाल दे। केवल और केवल आपके पास वर्तमान है और वर्तमान में भी आपको अच्छा कर्म करना है, अपने इस वक्त का फ़ायदा लेना है, इस काम, अपने इस वक्त में कुछ ना कुछ कर्म जरूर करना है, बैठना नहीं है। अब उसमें जो चीज़ें हैं और कुछ चीज़ें हैं जिन चीज़ों को लेकर हम बस दिमाग में लेकर बैठ जाते हैं, जैसे कि दुनिया की बिल्कुल परवाह न करें, हालात से हारे नहीं। बहुत लोग हालात से निराश और हताश हो जाते हैं, और खुद पर यकीन रखें। जय महाकाल, जय महाकाल।